मोबाइल को निरंदर अपने साथ मत रखें नहीं तो यह कुछ नहीं करने देखा तुमको पता नहीं कि यह मोबाइल तुम्हारे किस तरह से तुम्हें विनाश तुमको बरबाद मोबाइल है बड़ी अच्छी चीज़ 2022 सूचना का यूग है सूचना का कितनी यूसफल चीज़ है इसकी बड़ी खतरनाक आदत है वह आपको अभी ऐसास नहीं होगा या आपकी तो कंसेंट्रेशन की छमता है उसको मार देगा कंसेंट्रेशन एक बार खतम हुआ अलब तूटा बिखरा उसको दुबारा बनाना बहुत मुस्किल पान जहन फ्रेंट्स अगर दो हजर बाइस सूचना का यूग है सूचना का इसे अब तो मोबाइल आप सारो लोग मोबाइल रख्ते होंगे हम नहीं रखते मोबाइल अपने पास हम क्लास में रखते ही नहीं मंदिर इंदर नहीं है मूबाइल लेके नहीं कुछ नहीं होती है तुमको पता नहीं कि मोबाइल किस तरह से तुम्हें विनाश्ट मोबाइले बढ़ाट मोबाइल है अच्छी जीज अब देश के बड़े बाळान एक नामीक टीचर है सब का लेक्ष्टर अपलोड हो यू सर्वे आया दस बारा टीचरों ने समझाया उसको कि सुन लिए कि कितनी यूसफुल चीज़ है लेकिन मोबाइल को निरंतर अपने साथ मत रखिए नहीं तो यह कुछ नहीं करने देखा आप कि इसकी बड़ी खतरनाक आदत है वह आपको अभी हैसास नहीं होगा यह आपकी जो कंसेंट्रेशन की छमता है उसको मार देगा कि तर्फ कुछ भी करोगे कुछ भी कुछ भी करोगे कंसेंट्रेशन एक बार खतम हुआ तो लग तूटा बिखरा उसको दुबारा बनाना बहुत मुश्क्राइब कि दुनिया में अगर मन की स्थिरता को चेक करना है तो आदनी को किताब दे दो कि मन जो है ना सारी किताबों का अब्सॉर्प नहीं करता हुआ कि किसी के मन की स्थिति चक्रनी उसे किताब दे दो कुछ लोग एक पेश पर सोने लगेंगे कुछ दो तुछ पांच तुछ आठ लोगे अगर वो समझेगा नहीं तो वो सोने लगेगा है यह उसकी बड़ी खास बात है कि इसने आज लोगों के लिए किताब पढ़ना बहुत मुश्किल हो गया और उसकी मेन वजह है यह मोबाइल कि इसने लोगों के कंसेंट्रेशन को खतम कर दिया कि अ मार दिए लाए कि लाइभर्री मॉब्मेंट में क्या होता था कि लाइवरे लाइबरेरी लाइपर भार्णक्न परपाई रखी होती थी और उस गाओं का जो पढ़ा लिखा आदमी होता था वो उस पूरे न्यूस्पेपर को पढ़कर गाओं के लोगों को सुनाता था कि कार पांच गाओं के लोग मिलकर आते थे सुनने के यह परंपर आज भी जारी है इस देश में कि सुबेट छे बज़े लोग चाई की दुकान में पहुंच जाते हैं और जितना अच्छा करण्ट अफियर उनका है उतना तैयारी करने वालों का नहीं क्योंकि न्यूस्पेपर को तैयार करने का एक ही तरीका है ग्रोप जो छोटी-छोटी चाई की दुकाने बनी थी यही तरीका ही दनी आज भी गाओं में प्रथा आज भी सेहरों में भी है कि सुबेट छे बचे लोग आ जाते हैं घर से और एक आपनी पेपर पढ़ता है और फिर चार लोग बैठके एनलिसिस करते हैं और जितने गाओं के आ कि खासियत क्याती सब पता देंगे वो क्योंकि छे से दस बाइटना है दिन बर कि सुबच्छे वजए एक चाय ले लिए बैटे हुए और चार लोग रूस की तरफ से हैं दो यूक्रेन की तरफ से हैं अगरा जैलन सिकिया बहादर जो है ना डटा हुआ है दूसरी पार्टी करें कि मार रहे सब पटक के वहां ऐसे थोड़ी भास होती है वहां तो लीगल भासा में होती है आजकल तो मार फीट भी हो जाती है ही तो कि एक लिए भार मैं बार बार आपसे हम हो कि पढ़ने लिखने सा कुछ नहीं होता है के उता है झाल यह कूछ नहीं इस तो आज यह पार्ड़ने लिखने से तो कुछ होता है नहीं पढ़ाई गए एक ही उद्दे से दिमाग को खोलना इस इकल टू ए एडुकेशन इस इकल टू अला जब तुम स्कूल से निकलो तो तुम्हें देखकर चीज़ें समझ में आनी चाहिए अगर तुमको चीज़ें देखकर समझ में नहीं आती ही तो पर्णे से कोई फाइदा ही नहीं हम més कुछ होता ही नहीं पर दिंबाग के लिए को खोलना नोकरीके लिए नहीं होता है कि इस देश ने एजुकेशन को इंप्लॉइमेंट बना दिया पढ़ना मतलब नौकरी और यह मेकाले की देन है नौकरी वह भी सरकारी 22 साल का लड़का यहां डिप्रेशन में 22 इयर्स इसलिए जानवर की जो योनी है वो निक्रस्वी योनी मानी गई है क्योंकि वहां उत्थान का कोई रास्ता नहीं जानवर इंद्रियों पर पैदा हुआ इंद्रियों पर मरेगा मनुष्य एक मात्र प्राणी है जो इंद्रियों पर पैदा तो हुआ है लेकिन इंद्रियों से उठकर वह अपनी छेतना तक जा सकता है मतलब भगवान बनने की चमता है उसके अंदर यह धर्म का उद्देश है जहिंद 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 जहिंद